Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। आज की ये वीडियो बहुत ही ख़ास है। आज की इस वीडियो में मैंने ये बताया है कि जो हमारे पास पुरानी चीज़ें हो जाती है और हम उनका यूज़ नहीं करते हैं तो उन्हीं को हम यूज़ करके बहुत ही अच्छे से अपने घर को ऑर्गेनाइजर कर सकते हैं। तो देखिए, मैंने यहाँ पे लिया है इस तरह का, जब बच्चे छोटे होते हैं तब हम इसका यूज़ करते हैं, तो वही मैंने लिया है। और बच्चे क्या है, बड़े हो जाए तो हमारे पास ये वाला ऐसे ही पड़ा होता है, तो इसीलिए मैंने देखिए इसका यूज़ किया है। और ये बहुत ही अभी भी नया पड़ा है, तो मैंने सोचा इसको यूज़ कर लूँ। तो देखिए आप देख पा रहे हो कि ऊपर की साइड में वेलवेट का कपड़ा है और नीचे देखिए लाइनिंग लगी हुई है कॉटन में। देखिए प्योर कॉटन जो होता है वही इसमें लाइनिंग लगी हुई है। और बीच में मैंने देखिए चावल का जो कट्टा होता है वो लगाया था अंदर की साइड में। और आप देख पा रहे हो ये अभी भी नया है और हम क्या करेंगे, इसको यूज़ करने वाले हैं। तो देखिए किस तरह से हमें करना है, इस तरह से हमने कर लिया है इसको हाफ डबल में, देखिए इस तरह से। और फिर हमें देखिए दोनों साइड में हम इस तरह से सिलाई लगाएंगे और एक हम बीच में लगाएंगे, देखिए इस तरह से। तो देखिए मैंने लगा ली है सेफ्टी पिन। तो मैंने आपको बताने के लिए ये यूज़ किया है, क्योंकि अगर हमें इसको फिर से यूज़ करना हो तो हम इसको यूज़ कर सकते हैं और आप चाहे तो इसको कंटिन्यू रख सकते हो सिलाई करके। तो देखिए ये हमारे दो ऑर्गेनाइज़र बनके तैयार है। तो अब हम इसका यूज़ कैसे करेंगे, तो क्या होता है कि हमारे पास रिमोट होता है, मोबाइल होता है, उनको रखने के लिए इस तरह के ऑर्गेनाइज़र की ज़रूरत होती है। तो वो ही मैं देखिए डाल रही हूँ। तो इसको हम क्या करेंगे कि बेड की लगाएंगे। क्या होता है कि बेड की अगर कबर्ड ना हो या कोई ड्रॉवर ना हो तो उसके लिए ये बहुत ही काम आएगा। तो देखिए हमें क्या करना है, जो भी हमें कुछ डालना है वो मैंने देखिए डाल लिया है। और अब हम देखिए इसको कैसे लगाएंगे। तो हमें क्या करना है, देखिए गादे को इस तरह से ऊपर करके और इसके नीचे हम ये लगा देंगे, देखिए इस तरह से। और ये अब देखिए बिल्कुल भी नहीं निकलेगा। और जो भी हमें डालना है, जैसे हमारे पास चार्जर होता है, ईयरफोन होता है, वो हम सारे देखिए डाल सकते हैं। आप चाहे तो दवाइयाँ भी डाल सकते हो। तो बहुत ही अच्छा ऑर्गेनाइज़र ये बनके तैयार है और बिल्कुल भी देखिए ये ख़राब नहीं दिख रहा है, बहुत ही सुंदर इसका लुक आया है फ्रेंड्स। इस तरह से देखिए हम जो हमारे पास बेकार जो सामान होते हैं उसका हम रीयूज़ करके और इस तरह के ऑर्गेनाइज़र बना सकते हैं। अगर आपको ये पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे ज़रूर ट्राई करें। मैंने देखिए यहाँ पे लिया है शॉपिंग बैग। तो इस तरह के जो शॉपिंग बैग होते हैं हमारे पास बहुत सारे पड़े होते हैं और आज मैं उसका बहुत ही अच्छा एक रीयूज़ आइडिया बताऊंगी आपको, जो आपको बहुत ही पसंद आएगा। और देखिए आपको क्या करना है, तो देखिए एक साइड में हम इसको कट करेंगे। तो कैसे कट करना है, देखिए हम इसके लिए लेंगे जो मोबाइल का हमारे पास जो कवर होता है, बॉक्स होता है, वही हम लेंगे और इस तरह से देखिए इसके ऊपर रख के फिर हमें ट्रायंगल शेप में इसको कट कर लेना है। तो चलिए मैं ये कट कर लेती हूँ, फिर आपको दिखाऊंगी कि इसका हम कैसे यूज़ कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिए और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले। तो देखिए मैंने इसको कट कर लिया है इस तरह से और अब हम देखिए इसका यूज़ कैसे करेंगे। तो देखिए इस तरह की जो बोतल होती है बड़ी या छोटी, वो सारी हम इसमें रख देंगे। अगर बाहर पड़ी रहेगी तो घर क्या है बिखरा हुआ लगता है और मिलती भी नहीं है हमें आसानी से। तो इस तरह से देखिए हम शॉपिंग बैग को कट करके और बहुत ही अच्छा एक ऑर्गेनाइजर बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स लगाने के बाद देखिए फ्रेंड्स आप देख रहे हो कितना सुंदर इसका लुक आया है और हम चाहे इसमें डाल सकते हैं या फिर से निकाल सकते हैं। बहुत ही यूज़फुल है। अगर आपको ये पसंद आए तो आप इसे ज़रूर ट्राई करेगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने लिया है इस तरह का बॉक्स, जो शूज़ का बॉक्स आता है, चप्पल का, इस तरह का कोई भी आप ले सकते हो। और इस साइड का मैंने देखिए कट कर लिया है। और अब हम देखिए इसको क्या करेंगे। क्या होता है कि हमारे पास ऐसे बहुत से पड़े होते हैं, हम क्या करते हैं इसको फेंक देते हैं। तो चलिए आज हम इसका यूज़ करेंगे और इसको कवर करने के लिए मैंने लिया है देखिए पिलो कवर। तो देखिए पिलो कवर हमारे एक्स्ट्रा में रहते ही हैं तो हम पिलो कवर का ही यूज़ करेंगे। अगर आपके पास में कोई फटा पुराना है तो वो भी ले सकते हो। और मैंने देखिए पिलो कवर के हिसाब से ही ये बॉक्स लिया है तो मेरा ये अच्छे से आ रहा है। और अब हमें क्या करना है, इसको देखिए अच्छे से इसको फिट कर देना है इस तरह से। करने के बाद अब हम क्या करेंगे, जो भी हमारा ये एक्स्ट्रा है वो हम देखिए अंदर की साइड में इस तरह से इसको डाल देंगे। डालने के बाद अब हमें क्या करना है, पीछे की साइड में देखिए अभी भी ये कोने निकले हुए हैं तो हमें क्या करना है, इसको देखिए इस तरह से दोनों को आप चाहे तो स्टिच कर सकते हो, सिलाई कर सकते हो, या फिर आप क्या है इसमें सेफ्टी पिन लगा सकते हो। तो देखिए मैं लगा रही हूँ सेफ्टी पिन, तो इसको देखिए हमें दोनों को इस तरह से लगा देना है। लगाने के बाद अब हमारा ये अच्छे से देखिए कवर हो गया है नीचे से। और ऊपर की साइड में हम क्या करेंगे, इसको फिनिशिंग देने के लिए आप चाहे तो कोई कार्डबोर्ड लगा सकते हो, कोई इसमें रुमाल लगा सकते हो। तो देखिए मैं इस तरह से ये इसको अच्छे से फिक्स कर दूंगी, देखिए इस तरह से। तो अब ये देखने में बहुत ही सुंदर लगेगा, बिल्कुल भी देखिए ये ख़राब नहीं दिख रहा है। तो अब हम इसका यूज़ कैसे करेंगे, देखिए तो भी हमारे पास ब्लाउज होते हैं देखिए, तो इतने सारे मेरे ब्लाउज है और हम देखिए क्या करते हैं कि इन ब्लाउज़ों को अगर हम रखते हैं तो इनकी डोरी अलग हो जाती है और ये क्या है बिखरे हुए लगते हैं। तो इसको हमें देखिए समेटना कैसे, इस तरह से समेट के इसको अच्छे से पैक कर देना है। देखिए जो नीचे का साइड ये खुला है इसको हम देखिए अंदर डाल देंगे और डोरी को भी हम अंदर डाल के फिर हम क्या करेंगे, इसको एक पॉकेट से बना लेंगे। बनाने के बाद इसको हम रखेंगे देखिए इस बॉक्स में। तो इस तरह से हम देखिए समेट के सारे ब्लाउज को इसके अंदर सेट कर देंगे। फ्रेंड्स ये बहुत ही यूज़फुल है। इस तरह से देखिए हम छोटे से बॉक्स में सारे ब्लाउज़ डाल सकते हैं और एक अच्छा बढ़िया हम ऑर्गेनाइज़र बना सकते हैं। जो हमारे पास बेकार पड़े जो सामान होते हैं इसका देखिए हम बहुत ही अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। और आप देख सकते हो कितना ब्यूटीफुल लग रहा है अब ये, तो बहुत ही प्यारा लग रहा है। इस तरह से देखिए हम यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care, thank you for watching my video.